नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश है आज के समाचार। राज्य अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ के अध्यक्ष श्री अश्वनी ठाकुर के नेतृत्व में आज राज्य के विभिन्न कर्मचारी संघों के नेताओं ने ओक ओवर में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर से भेंट की और उन्हें कर्मचारियों के विभिन्न मुद्दों से अवगत करवाया। मुख्यमंत्री ने नेताओं को आश्वासन दिया कि कर्मचारियों की सभी जायज मांगों पर सरकार सहानुभूतिपूर्वक विचार करेगी। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर को एनएचपीसी के प्रबंध निदेशक श्री ए के सिंह ने आज एनएचपीसी की ओर से मुख्यमंत्री राहत कोष में एक करोड़ रुपए का चेक भेंट किया। देश के सभी घरों तक नल से जल की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए केंद्र सरकार ने जल जीवन मिशन की शुरुआत की है। हिमाचल सरकार हर घर को नल से जल प्रदान कर इस मिशन का सफलतापूर्वक क्रियान्वयन सुनिश्चित कर रही है। प्रदेश सरकार के प्रयासों के फलस्वरूप जल शक्ति विभाग द्वारा गत दो वर्षों में सात लाख तिरानवे हजार घरों को नल से शुद्ध जल उपलब्ध करवाया गया, जो पिछले बहत्तर वर्षों में लगे सात लाख तिरसठ हजार नलों से अधिक है। राष्ट्रीय जल जीवन मिशन के अंतर्गत हिमाचल में हर घर नल उपलब्ध करवाने की दिशा में प्रदेश पूरे देश में अग्रणी राज्य बना है।
आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जल जीवन मिशन के अंतर्गत तय किया, हर भारतवासी को शुद्ध पेयजल मिलना चाहिए, घर के नजदीक नहीं घर के अंदर मिलना चाहिए। उस बात के लिए हिमाचल प्रदेश ने भी उसमें काम किया और इस विभाग में काम करते हुए मुझे इस बात की प्रसन्नता है, पूरे भारत में जल जीवन मिशन में हिमाचल पहले स्थान पर आगे चल रहा है, पहले स्थान पर।
जुलाई 2022 तक हिमाचल के हर घर में नल से जल देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, जबकि हर घर नल से जल उपलब्ध करवाने का राष्ट्रीय लक्ष्य 2024 तक रखा गया है।
जल जीवन मिशन की तरफ से हमें हमारे सभी गाँव में नल लगे और पहले हमें बहुत दिक्कत होती थी पानी लाने में, जैसे हम दूर दूर से पानी लाते थे, बच्चों के साथ पानी नहीं लाया जाता था, पर सरकार का धन्यवाद हमें नल लगवाने के लिए।
पहले हमें पानी की बहुत दिक्कत होती थी, हम दूर दूर से पानी लाते थे, तो सरकार ने हमें ये सुविधा दी है, तो इसलिए हम उनका धन्यवाद देना चाहते हैं।
जल शक्ति विभाग न केवल नल से उचित मात्रा में जल उपलब्ध करवा रहा है, बल्कि जल की शुद्धता पर भी पूरा ध्यान दे रहा है। शुद्ध जल उपलब्ध करवाने की दिशा में जल शक्ति विभाग द्वारा 14 जिला स्तरीय व 42 उपमंडल स्तरीय जल परीक्षण प्रयोगशालाएं स्थापित की जा रही हैं, जिनमें से सैंतीस प्रयोगशालाओं को राष्ट्रीय मानकों के आधार पर एनएबीएल से प्रमाणिकता मिल चुकी है। इसके साथ एक राज्य स्तरीय प्रयोगशाला भी स्थापित की जा रही है, जिसमें जल नमूनों के राष्ट्रीय ब्यूरो मानक के अनुसार सभी भौतिक, रासायनिक व जीवाणु परीक्षण किए जाएंगे, जो शुद्ध जल की उपलब्धता की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम होगा।
भारत सरकार द्वारा किए गए जल गुणवत्ता सर्वेक्षण में उपभोक्ता स्तर पर पेयजल की मात्रा व गुणवत्ता तथा नल कार्यशीलता में पूरे देश में हिमाचल को प्रथम आंका गया है। पिछले दो वर्षों में तीन लाख इकहत्तर हजार अस्सी जल नमूनों का परीक्षण किया गया। राज्य सरकार के स्वर्णिम जयंती कार्यक्रमों की श्रृंखला में जल शक्ति विभाग जल गुणवत्ता व संरक्षण थीम पर विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन कर रहा है। कार्यक्रमों की इस श्रृंखला में जल शक्ति विभाग द्वारा दिसंबर माह में पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती अवसर पर प्रयोगशालाओं व फील्ड टेस्ट किट के माध्यम से अधिकाधिक जल नमूनों के परीक्षण करने के लिए शुद्ध जल अभियान शुरू किया गया। इन अभियानों का आयोजन आमजन को शुद्ध जल उपलब्ध करवाने व उन्हें जल गुणवत्ता के बारे में जागरूक करने के उद्देश्य से किया जा रहा है।
मेरा नाम वीना ठाकुर, मैं ग्राम पंचायत महीपुर से, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर, हिमाचल प्रदेश से। और यहाँ हमारी ग्राम पंचायत महीपुर में विभाग के द्वारा पानी की जाँच की गुणवत्ता और मतलब परिणाम हमें दिखाए गए कि पानी कैसे जाँच सकते हैं हम, किट उपलब्ध करवाई गई और इससे हमें पानी की शुद्धता के बारे में जानकारी मिलेगी और हम बीमारियों से बच सकते हैं और स्वच्छ पानी पी सकते हैं।
प्रदेश सरकार के प्रयासों के फलस्वरूप देश में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित पोलिंग स्टेशन जिला लाहौल स्पीति के टाशीगंग गाँव को नल से जल सुविधा उपलब्ध करवाई गई है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जाँच के लिए आज 919 लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से 213 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि छह सौ तिरपन लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक बयालीस लाख तैतालीस हजार चार सौ इकहत्तर लोगों की जाँच की जा चुकी है, जिनमें से उनतालीस लाख बयासी हजार आठ सौ पचहत्तर सैंपल की जाँच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल दो लाख उनसठ हजार छह सौ सत्तासठ लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से दो लाख उनतालीस हजार पाँच सौ दो लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और सोलह हजार दो सौ सोलह व्यक्ति उपचाराधीन हैं। हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel IPR Himachal, follow करें Twitter at D P R H P, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh, visit करें वेबसाइट W W W dot Himachal P R dot G O V dot in. इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात, दीजिए इजाजत, नमस्कार।